Hello guys, welcome to my S Y education for mission channel. Guys, हम प्रेजेंट है लेकर के बहुत बड़ी खुशखबरी, अब नहीं टलने वाला एग्ज़ाम। जो कुछ गलत अफवाह लेकर के वीडियो बनाते रहते हैं कि एग्ज़ाम टलने की संभावना है, ये हो जाएगा, पेपर नहीं होगा, तो कोई गलत अफवाह में फैलने की फंसने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, क्योंकि आपके एग्ज़ाम डेट क्लियर हो गए हैं। आज शाम तक आप अपलोड कर सकेंगे अपने एडमिट कार्ड। तो यहाँ देखेंगे इकतीस इकतीस दिसंबर डाउनलोड कर सकते हैं आप अपने प्रवेश पत्र। अब यहाँ पे देखेंगे अध्यापक भर्ती परीक्षा में जो है सेंटर पर क्या-क्या लेकर के जाना है, तो इस वीडियो को पूरी देखें और निर्देशन के अनुसार नहीं जाएंगे तो निर्देश के अनुसार यदि नहीं जाएंगे आप पेपर में तो नहीं बैठ पाएंगे, एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेकर के जाना है इस वीडियो को पूरी ज़रूर देखें और किस, किस वेबसाइट से अपने प्रवेश पत्र को डाउनलोड करना है उसके लिए भी इस वीडियो को ज़रूर देखें। ये सारे निर्देशन हैं और इन निर्देश को जानने के लिए वीडियो को पूरी देखनी पड़ेगी। यहाँ पे लीजिए, देखिए आपके लिए जो है हम अपडेट लेकर के आए हुए हैं। तो चलिए देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा गाइज कि रविवार छः एक दो हज़ार उन्नीस में सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2019 की 11 बजे से सुबह 11 बजे से अपराह्न तक यहाँ पर डेढ़ बजे पेपर आपका ख़त्म होगा। आप इसी वेबसाइट लिंक पर जाएंगे, आपको अपना जो है प्रवेश पत्र डाउनलोड हो जाएगा। अब देखेंगे यहाँ पे अभ्यर्थी, ये लाइन आप देखेंगे ध्यान से कि अभ्यर्थी को किसी अन्य माध्यम से प्रवेश पत्र प्रेषित नहीं किया जाएगा। और देखेंगे यहाँ पे उपयुक्त परीक्षा में जो है सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थी को परीक्षा केंद्र पर जो है युक्त प्रवेश पत्र के साथ अपने ऑनलाइन आवेदन में अंकित फोटो युक्त पहचान पत्र की मूल प्रति के साथ जो है निम्नलिखित में से किसी एक जो है प्रमाण पत्र के साथ लेकर के आना अनिवार्य होगा। अब यहाँ पे देखेंगे आपको प्रशिक्षण योग्यता का जो है मूल प्रमाण पत्र लेकर के जाना जरूरी है और प्रशिक्षण योग्यता के अंतिम सेमेस्टर की निर्गत अंक प्रमाण पत्र की मूल प्रति और अंक जो है पत्र की मूल प्रति न होने पर जो है इंटरनेट से प्राप्त अंक पत्र की प्रति को संबंधित जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान विश्वविद्यालय के जो है रजिस्टर प्राचार्य सक्षम प्राधिकारी द्वारा प्रमाणित कराकर अपने साथ ला सकते हैं। अब देखेंगे तीसरी पॉइंट ऑफ व्यू बन रही उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा केंद्रीय पात्रता परीक्षा का जो है मूल प्रमाण पत्र युक्त के बिना परीक्षा केंद्र में जो है प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो अभ्यर्थी को यह भी निर्देशित किया जाता है कि वे अपने साथ जो है मोबाइल फ़ोन अथवा अन्य इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस लेकर परीक्षा केंद्र से कदापि न जाए। तो ये रहा आपके लिए अपडेट न्यूज़। कमेंट करके बताएंगे कि आपको कैसा लगा।